हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने Gourav Miglani. इस वीडियो में जो चैप्टर हम स्टार्ट करने जा रहे हैं वो है census and sample methods of collection of data. Chapter start करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि जब हम लास्ट चैप्टर का लास्ट वीडियो कवर कर रहे थे तो लास्ट वीडियो के अंदर हमारे पास एक टॉपिक आ गया था Census के बारे में, फिर sample के बारे में। अगर आपको पीछे वाला वीडियो देखने को नहीं मिला है तो मैंने पीछे वाली वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो आप उस वीडियो को बहुत अच्छे से देखिए, क्योंकि लास्ट चैप्टर को कवर करने से पहले मैंने ये दोनों बातें हिंट में स्टार्ट की थी, पर टॉपिक हम वहां पर डिटेल में स्टडी नहीं कर सकते थे क्योंकि ये चैप्टर हमारा एक पहले वाले चैप्टर से अलग बना हुआ है। तो डेफिनेटली अब हम उन्हीं दो टेक्निक्स को डिटेल में स्टडी करने जा रहे हैं। तो इस चैप्टर के अंदर सबसे पहला टॉपिक जो हम डिस्कस करेंगे वो यही होगा, concepts of census and sample. इन दोनों का क्या कॉन्सेप्ट है, क्या मीनिंग है, दोनों के बारे में जब हम डिटेल में स्टडी कर लेंगे फिर हमको स्टडी करना होगा कि ये census method क्या है, ये कहां पे सूट करता है, इसकी मेरिट्स डीमेरिट्स क्या है, मतलब census method कहां पर उपयुक्त है। फिर बात करेंगे हमारा sample method, sample method का मीनिंग क्या है, इसकी क्या मेरिट्स हैं, डीमेरिट्स हैं, ये कहां पर हमें सूट करता है, कहां पे इसको प्रयोग में लाना चाहिए। फिर हम डिस्कस करेंगे एसेंशियल्स of ए sample, एक sample के कौन-कौन से एसेंशियल्स हैं, कौन से आवश्यक तत्व हैं जो sample में होने चाहिए। तो ये टॉपिक्स बहुत सिंपल हैं। तो इस टॉपिक्स के बारे में, इन टॉपिक्स के बारे में बताने से पहले मैं आपको थोड़ा सा हिंट दे देता हूं कि Census और sample दोनों रियलिटी में है क्या। मान लीजिए आप 2000 बच्चों का data कलेक्ट करना चाहते हो। हम data कलेक्ट करने के दो तरीके अपना सकते हैं। या तो आप एक एक बच्चे से जाकर data कलेक्ट करो, हमें एक एक बच्चे से बात करनी होगी, टाइम बहुत लगेगा। तो अगर आप एक एक बच्चे से data कलेक्ट कर लेते हो तो मैं कहूंगा कि आपने Census टेक्निक को फॉलो किया है, क्योंकि हमने एक एक पर्सन से बात की है। जैसे जब भारत की जनगणना होती है तो एक एक घर में जाकर पूरी रिपोर्ट ली जाती है, कहां पर किसकी फैमिली में कितने मेंबर्स हैं। जनगणना के अंदर हम census method को ही फॉलो करते हैं। अब वही बात हम यहां पर फॉलो करने के लिए कह रहे हैं। हमारे सामने 2000 बच्चे हैं, 2000 बच्चों का data मुझे कलेक्ट करना है। अगर मैं एक एक बच्चे से data कलेक्ट करके लाता हूं तो मैं कहूंगा कि मैंने census method का प्रयोग किया है। पूरे यूनिवर्स को मैंने बीच में फोकस किया है, सभी लोगों का मैंने data कलेक्ट कर लिया जिन लोगों का मुझे करना चाहिए था।
Sample के अंदर क्या होगा, मान लो आपके पास टाइम इतना नहीं है, आपके पास टाइम इतना नहीं है, आप क्या करोगे, 2000 में से 200 बच्चों का सिलेक्शन करते हो, 200 बच्चों में से ही आप डाटा कलेक्ट कर लेते हो। ये 200 बच्चे वो होंगे जो 2000 बच्चों का रिप्रेजेंटेशन करेंगे। मतलब आपने 200 बच्चों के डेटा के बेस पर यह मान लिया कि 2000 बच्चों का भी डेटा यही होगा। फॉर एग्जाम्पल, आपने इस एरिया के लोगों का इनकम पता करना है, आप एक एक पर्सन से जाकर पता करो, मैं कहूंगा आपने Census method को फॉलो किया। आपके पास टाइम नहीं है, आपने मान लो इस एरिया को चार पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, आपने क्या किया, सिर्फ इस एरिया के लोगों की इनकम को पता कर लिया। आपने सोचा कि जो इनकम इस एरिया के लोगों की है वही इनकम बाकी के एरिया के लोगों की होगी, तो आपने यहां पर क्या किया, sample method का फॉलो किया है। क्या यूज किया है, sample method. फॉर एग्जाम्पल, जब हम घर में खाना बनाते हैं या मान लीजिए जब हम चावल पकाते हैं तो चावल का एक या दो दाना चेक करके हम ये आइडिया लगा लेते हैं कि चावल पूरा पका है या नहीं पका है। ऐसा तो नहीं होता ना कि हम पूरा एक एक चावल को प्रेस करके देखें चावल बना है कि नहीं बना है। अगर हम चावल के एक एक दाने को चेक करें तो मैं कहूंगा कि हमने Census method का प्रयोग किया है। अगर हम चावल के दो चार दानों को चेक करके पूरे चावलों के बारे में पता कर लेते हैं तो मैं कहूंगा कि हमने sample टेक्निक को फॉलो किया है। तो इसी चैप्टर के अंदर डेफिनेटली हम यही टॉपिक स्टडी करेंगे कि sample method क्या है, Census method क्या है। ये टॉपिक्स स्टडी करने के बाद हमको सैंपलिंग की टेक्निक्स के ऊपर आना होगा। सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये चैप्टर का, एग्जाम में कहीं ना कहीं इसमें से क्वेश्चन आ ही जाता है। तो सैंपलिंग की कौन-कौन सी टेक्निक्स हैं, सबसे पहले हमको बात करनी होगी रैंडम सैंपलिंग क्या है, इसका मीनिंग क्या है, इसके दो छोटे-छोटे methods भी आएंगे, फिर हम डिस्कस करेंगे इसके मेरिट्स और Demerits. इन छह के छह टॉपिक्स के बारे में मैं एक बात बता देता हूं, इन सभी टॉपिक्स में हमें meaning, merit, demerit definitely study करनी ही होगी। तो रैंडम सैंपलिंग के बाद हम स्टडी करेंगे पर्पसिव या डेलिबरेट सैंपलिंग, फिर स्ट्रेटिफाइड सैंपलिंग या मिक्स्ड सैंपलिंग बोलते हैं, फिर है हमारा सिस्टमेटिक सैंपलिंग, फिर कोटा सैंपलिंग, फिर कन्वीनियंस सैंपलिंग। तो इन सारे methods में हमें मेरिट्स, Demerits, मीनिंग स्टडी करना होगा। जैसे ही हमारे ये सैंपलिंग के method कवर हो जाएंगे, हमको स्टडी करना होगा reliability of sampling data. Sampling का जो डेटा है उसकी रिलायबिलिटी, विश्वसनीयता कितनी है। फिर हम स्टडी करेंगे census and sample method के अंदर क्या डिफरेंस है। तो डिफरेंस का टॉपिक जैसे ही खत्म होगा, हमको एक दो छोटे छोटे टॉपिक एरर के भी स्टडी करने होंगे, क्योंकि कभी-कभी जो data हम कलेक्ट करना चाहते हैं और जो हो जाता है कलेक्ट, कहीं ना कहीं डिफरेंस आता है, तो एरर आती है। तो वो एरर का एक छोटा सा टॉपिक है, वो हम लास्ट में स्टडी करेंगे। तो मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, इस चैप्टर को हम फर्स्ट टॉपिक से कंटिन्यू करेंगे। तो यहां तक का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।